Hello everyone, welcome to Topper Brains. आज हम लोग chapter 4 my dream world का ग्रामर पार्ट देखेंगे इस वीडियो में। सिर्फ ग्रामर पार्ट, ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। स्टूडेंट ने हमारा कमेंट किया है कि उनको ग्रामर पार्ट चाहिए, इसलिए मैं ग्रामर पार्ट का वीडियो सिर्फ बना रहा हूँ। और इस वीडियो से पहले my dream world का चैप्टर मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, पोएम एक्सप्लेन किया है और क्वेश्चन आंसर भी मैंने करवा दिया है। आप प्लेलिस्ट में जा कर के वीडियो देख सकते हैं, वीडियो दोनों है और मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ और ऊपर आई बटन पे भी मिल जाएगा। तो फटाफट आप लोग यहाँ से, अ, एमसीक्यू को देख लीजिए। ये मैंने चैप्टर एक्सप्लेन करते वक्त भी बता दिया था और ये देखने के बाद हम लोग फटाफट इसको, अ, ग्रामर पार्ट को कंप्लीट करेंगे। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, भूल जाते हैं और शेयर भी नहीं कर पाते हैं, तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। फटाफट हम लोग इसका ग्रामर पार्ट को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ग्रामर पार्ट में हम लोगों को पढ़ने के लिए है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन जो है वो हिंदी में उसको कहा जाता है अनुप्रास अलंकार। ठीक है, जब एक ही लेटर का बार-बार रिपीटेशन होता है, ठीक है, और एक ही लेटर का जो साउंड है वो बार-बार रिपीट होता है एक लाइन में, तो हम लोग कहते हैं कि वहाँ पे एलिट्रेशन यूज़ हुआ है। जैसे ये फर्स्ट, ये जो सेंटेंस है इसमें दिया गया है, I sat there and saw a bright beam. ये देख सकते हैं, ब्राइट, बी से ब्राइट है, बी से बीम है, तो बी बी का रिपीटेशन हो रहा है यहाँ पे, तो इसलिए यहाँ पे एलिट्रेशन है। ठीक है, alliteration is a technique of using the same letter और साउंड। सेम ही लेटर, एक ही लेटर को बार बार यूज़ करना और सेम साउंड को भी बी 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 ऐसा बार बार आएगा या बॉ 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 ऐसा बार बार आएगा, तो हम लोग समझ जाएंगे कि एलिट्रेशन वहाँ पे यूज़ हुआ है। ठीक है, तो इस एक्सरसाइज में यहाँ पे दिया गया एलिट्रेशन को हम लोगों को चूज़ करना है। तो देखिए यहाँ पे पहला ही जो है, यहाँ पे पी, यहाँ पे P, put, please put your pen and paper away. तो पी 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 है ना, तो एक, एक से ज़्यादा बार रिपीट हो रहा है P P sound, P word, P letter sorry. तो यहाँ पे हम लोग कहेंगे कि यहाँ पे एलिट्रेशन है। यहाँ पे अंडरलाइन करने को कहा गया, underline the letters with same sound at the beginning of words. तो सारा सिप्स सूप स्लोली, तो ऐसा करके आपको एस एस को अंडरलाइन कर देना है। The lazy lion, lazy lion looked like lump, सब में लॉ लॉ स्टार्टिंग में आ रहा है L. Bumble busy bee, come close closest, है ना। इसके बाद है tongue twisters, use alliterations, name the picture to complete these tongue twisters. तो पिक्चर को देख करके हम लोगों को यहाँ पे कंप्लीट करना है और यहाँ पे <clears throat> हम लोग ध्यान रखेंगे एलिट्रेशन का भी, जहाँ पे रिपीट होना चाहिए पहला लेटर। जैसे सी सेल्स, यहाँ पे क्या हो सकता है, बाय द सी शोर, ये क्या है, ये हम लोग लिख सकते हैं shellfish. She sells shellfish by the sea shore, क्योंकि एस एस हम लोगों को रिपीट करवाना है, एलिट्रेशन को लाइन पे लाना है। बेटी बॉट बिट, यहाँ पे हम लोग बटर कर सकते हैं इसको, है ना, बी से बटर, बी बी सब में रिपीट हो जाएगा। Silly Sally swiftly sued seven silly ships, तो एस से यहाँ पे शिप्स भी कर दिया मैंने। टू टाइनी टिमिड, यहाँ पे toads, two tiny timid toads trying to trot to Tarry Town, T से टोड्स हो गया, तो यहाँ पे एलिट्रेशन बन गया, सब में टी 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 साउंड आ रहा है। अब हम लोग देखेंगे एडवर्ब। एडवर्ब किसे कहते हैं, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि वर्ब किसे कहते हैं, है ना। जब भी कोई एक्शन होता है, जब भी कोई काम होता है, उसको हम लोग वर्ब कहते हैं। कोई भी काम, ठीक है, playing, eating, sleeping, reading, living, staying, है ना, स्टे कर रहा है, लीव कर रहा है, प्ले कर रहा है, ये सब क्या है, वर्ब है। और जब वर्ब का, वर्ब का जब विशेषण बताया जाता है, जब वर्ब का कोई क्वालिटी बताया जाता है, वर्ब का जब कोई फीचर बताया जाता है, तब उसको एडवर्ब कहा जाता है। मतलब ये वर्ब को हिंदी में क्या बोलते हैं, क्रिया, और एडवर्ब को क्या कहते हैं, क्रिया विशेषण। तो वर्ब का, क्रिया का जब कोई विशेषता बताए तो उसको क्रिया विशेषण कहते हैं, उसको इंग्लिश में एडवर्ब कहते हैं। मतलब वर्ब का मतलब कोई काम हो गया, और काम का जब कोई विशेषण बताए, विशेषता बताए, तब उसको एडवर्ब कह देते हैं, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे इसमें, the girl lives happily ever after. Girl lives happily, lives का मतलब क्या हुआ, लिव्स क्या है, एक वर्ब है, काम है, लिव कर रहा है, रह रहा है, रह रही है। द गर्ल लिव्स, वो रहती है, लेकिन कैसे रहती है, दुखी रहती है, खुशी रहती है, इंजॉय करती है, क्या, तो हैप्पीली रहती है। तो यहाँ पे लीव तो करती है, लीव का भी विशेषता बताया किसने, हैप्पीली ने। वो कैसे रहती है, रहना तो ठीक है, रहना का मतलब क्या हो गया, वो रह रही है, मतलब वहाँ पे वर्ब है, वहाँ पे क्रिया हो रहा है, वहाँ पे कोई काम हो रहा है, वो रह रही है, ये काम है। लेकिन कैसे रह रही है, हैप्पीली रह रही है। तो जब कैसे रह रही है, कैसे, कब, कहाँ, ये सब जब उसका क्वालिटी बताएगा उस वर्ब का, तब हम लोग समझ जाएंगे कि वो एडवर्ब है। तो यहाँ पे कैसे रह रही है, वो हैप्पीली रह रही है, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ लिख देंगे हैप्पीली के जगह में बैडली तो भी चलेगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो रह रही है, बैडली रह रही है, मतलब बैडली क्या, उसके रहने का विशेषता बता रहा है बैडली। जैसे क्विक, तो क्विकली, क्विक क्या है, एक वर्ब है, क्विक जल्दी से काम करना, क्विक करना, क्विक, तो उसका ये क्या है, क्विक करना, मतलब ये एक एडजेक्टिव है, एक विशेषण है, काम का विशेषण, जल्दी जल्दी करना कोई काम को। और उसका जब हम लोग एडवर्ब बनाएंगे तो लास्ट में एल वाई लगा देंगे, तो वो बन गया क्विकली। बैड, बैड क्या है, एक ये है, हम्म, विशेषण है, मतलब एक एडजेक्टिव है, किसी का ये, ये बता रहा, अच्छाई या बुराई बता रहा है। बैड वर्क जो है, वर्क क्या है, वर्क एक वर्ब है, वर्क हम लोग कर रहे हैं वो या तो गुड होगा या तो बैड होगा, है ना। उसका क्वालिटी बताया, उसका फीचर बताया। तो बैड को जब हम लोग एडवर्ब बनाएंगे तब उसमें एल वाई लगा देंगे, बैडली बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दिखाया गया है कि कैसे हम लोग एल वाई को ऐड करके एडजेक्टिव से एडवर्ब बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर एडजेक्टिव में ऑलरेडी पहले से वाई लगा हुआ है एंड में, तो हम लोग उसको कैसे बनाएंगे, तब हम लोग उसको एडवर्ब कैसे बनाएंगे, तो वाई को रिमूव करके I L Y लगा दिया जाता है हैप्पीली। जैसे ग्रीडी, ग्रीडी का मतलब लालची, ये भी एक फीचर है किसी का, किसी इंसान का, किसी जानवर का फीचर है। कैसा बंदर है ना, मतलब ग्रीडी बंदर है, लालची बंदर है। तो ये तो विशेषता बताया उस बंदर का, ठीक है। और ग्रीडीली ये विशेष, ये वर्क जो कर रहा है उसका भी विशेषता बताता है। तो इसको ग्रीडी को एडवर्ब जब बनाएंगे तो वो ग्रीडीली बन जाएगा, तो वाई रिमूव करके I L Y. तो यहाँ पे जस्ट ये, ये जो लाइन है इसमें सिखाया गया है कि कैसे एडजेक्टिव से एडवर्ब बनाएंगे। अगर लास्ट में वाई रहता है तो I L Y लगाते हैं, और अगर वाई नहीं रहता है तो फिर डायरेक्ट एल वाई लगा देते हैं। बैड का बैडली, क्विक का क्विकली, है ना, क्वाइट का क्वाइटली। ये देखिए हम लोग यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे देखने को आपको मिलेगा। ये फिल इन द ब्लैंक्स मैंने कर दिया है। We sat, हम लोग बैठे थे। सैट का मतलब बैठना, बैठे थे, सैट पास्ट फॉर्म है। और बैठे थे तो कैसे बैठे थे, बैठना तो एक वर्ब हो गया, और वर्ब का भी विशेषता बताना है आपको। कैसे बैठे थे, क्वाइटली बैठे थे, मतलब चुप से बैठे थे inside the auditorium. The lion jumped through the hoop, jump तो कर दिया हुप से, हुप मतलब जो रिंग होता है उससे, तो कैसे जंप कर दिया ना, इजीली कर दिया जंप। इसमें आप कुछ भी भर सकते हैं, यहाँ पे चॉइस दिया हुआ नहीं है, मैंने खुद से डाला है ये। I did my homework happily, मैंने खुशी खुशी होमवर्क किया। तो कोई कोई बच्चे सैडली भी लिख सकता है कि होमवर्क करने में उसको मज़ा नहीं आ रहा है। I did my homework sadly. The spectators cheered loudly loudly when Virat hit another six. जब विराट कोहली ने अनदर सिक्स मारा तब स्पेक्टेटर्स जो वहाँ पे लोग हैं, स्पेक्टेटर से देखने वाले लोग हैं, वो लोग चीयर कर रहे हैं, हल्ला कर रहे हैं, बहुत ज़ोर से चिल्लाएं, लाउडली सपोर्ट कर रहे हैं। The dog looked at the pile of bones, कुत्ता जो है हड्डियों का ढेर को देखता है लालची, लालचीपूर्ण नज़र से, मतलब ग्रीडीली, लालची होकर के देखता है, ग्रीडीली। फिर यहाँ पे दिया गया है सी टू में from form verbs adverbs, form adverbs, हम लोगों को एडवर्ब बनाना है। From the given adjectives and use them in a sentence of your own, और आपको एक सेंटेंस भी बना करके यूज़ करना है। तो जैसे हम लोग यहाँ पे ऊपर में यहाँ पे देखें कि कैसे एडजेक्टिव से एडवर्ब बनता है, क्विक से क्विकली बन गया, हैप्पी से हैप्पीली बन गया, बैड से बैडली बन गया और ग्रीड से ग्रीडी, ग्रीडी से ग्रीडीली बन गया, है ना। सिर्फ वाई जब रहता है तब हम लोगों को ध्यान देना है कि वाई में सिर्फ एल वाई नहीं लगेगा, वाई हट करके I L Y लग जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों को एडजेक्टिव दिया हुआ है, एडजेक्टिव का मतलब विशेषण, ठीक है। एडजेक्टिव दिया हुआ है और एडजेक्टिव से हम लोगों को एडवर्ब बनाना। तो ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल एक एडजेक्टिव है, किसी का प्रशंसा में कहा जाने वाला वर्ड है। तो ब्यूटीफुल को हम लोग क्या बनाएंगे, ब्यूटीफुली, ब्यूटीफुली एडवर्ब हो जाता है। विराट प्लेड ब्यूटीफुली। सेकंड में है केयरफुल, तो we walked carefully. Third में है स्लो, तो I did my homework slowly. Fourth में है heavy, it was raining heavily. तो हेवी में देखो वाई है, है ना, तो वाई को रिमूव कर देंगे और वाई के जगह में आई लगा देंगे, I L Y, heavily. I यहाँ पे फिफ्थ वन है चीप, तो I could get this more cheaply, मैं इसको और भी ज़्यादा सस्ते में पा सकता था। चीप मतलब सस्ता। इसके बाद है एक्सक्लेमेशन वर्क, एक्सप्लेनेशन मार्क, है ना। तो जब हम लोग चकित होते हैं, जब हम लोग सरप्राइज होते हैं, जब हम लोग खुशी होते हैं, अपना खुशी को जाहिर करते हैं, जब हम लोग किसी को धन्यवाद करते हैं, अपना स्ट्रांग फीलिंग को जाहिर करते हैं अपने अंदर का, तब हम लोग एक्सक्लेमेशन मार्क लगाते हैं, ये वाला, ठीक है। देखो यहाँ पे सेंटेंस दिया हुआ, इसको रीड करके हम लोग समझते हैं। Not even for a moment I bet, सिर्फ अभी के लिए ही नहीं है, मैं चैलेंज करता हूँ। तो यहाँ पे अंदर का एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रहा है, इसलिए यहाँ पे एक एक्सक्लेमेशन मार्क लगा है। Now I am back to the world where I belong, अब मैं अपने वर्ल्ड में वापस जा रहा हूँ जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ। तो यहाँ पे उसका स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रहा है, खुशी हो रहा है कि मैं अपने वर्ल्ड में जा रहा हूँ, तो यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क यूज़ किया गया है। The highlighted punctuation marks have been use to express an emotion. यहाँ पे इमोशन को, यहाँ इमोशन को दिखाया गया है, एक्सप्रेस किया गया है। An explanation, an exclamation mark is a punctuation mark which indicates an expression of wonder और सरप्राइज। हम लोग जब सरप्राइज होते हैं, खुश होते हैं, हम लोग जब अपना स्ट्रॉन्ग इमोशन को बयां करते हैं, जाहिर करते हैं, तब हम लोग ये एक्सक्लेमेशन मार्क को यूज़ करते हैं। जैसे यहाँ पे देखो यूज़ किया थैंक यू सो मच, तो लास्ट में हम लोग लगाया एक्सक्लेमेशन मार्क। अगर हम लोग सिर्फ थैंक यू लिखते हैं तो ये थैंक यू के एंड में हम लोग ऐसे एक्सक्लेमेशन मार्क देंगे। अगर हम लोग सिर्फ थैंक यू लिखते हैं, सिर्फ thank you, only thank you, without exclamation mark, without exclamation mark अगर लिखते हैं थैंक यू, तो भी वो ठीक है, करेक्ट है, गलत नहीं है। लेकिन जब हम लोग एक्सक्लेमेशन मार्क लगा देते हैं थैंक यू के बगल में, तो उसका मतलब हो जाता है कि हम लोग अंदर से बहुत ग्रेटफुल है, हम लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली स्ट्रांग अपना जो थैंक यू है वो जता रहे हैं बहुत अच्छे से, बहुत हम लोग कृतज्ञ हैं, है ना, बहुत ज़्यादा अच्छे से धन्यवाद दे रहे हैं, ऐसा इससे प्रतीत होता है, ये साइंस है। हाउ सैड आई एम, कितना दुखी हूँ मैं, एंड में यहाँ पे exclamation mark. Alas we lost the match, alas का भी यूज़ करते हैं जब हम लोगों को दुख होता है, कोई भारी दुख होता है तब अलास यूज़ करते हैं। देखो दुख में भी हम लोगों को एक्सक्लेमेशन मार्क यूज़ करना पड़ा। फिर ये आई रोट अ पोएम, यहाँ पे खुशी जाहिर किया, यह के साथ हमने एक्सक्लेमेशन मार्क लगाया। Granny is the best juggler I have ever seen, और यहाँ पे लास्ट में, सेंटेंस के लास्ट में हमने लगाया। ये कोई वर्ड के लास्ट में लगाया जाता है या सेंटेंस के लास्ट में लगाया जाता है। वाओ, हम लोग खुशी जाहिर कर रहे हैं तो यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क। येक्स, यहाँ पे हम लोग मतलब बहुत घृणा दिखा रहे हैं। Yucks there is a mouse behind the table, यहाँ पे एक माउस है, यैक ऐसे बोलते हैं ना, तो यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क लगाया। देखो this poem is about clouds, तो क्लाउड्स के बारे में जब हम लोग बोल रहे हैं तो यहाँ पे कुछ एक्साइटेड है अंदर से और खुशी जाहिर कर रहे हैं एक्सक्लेमेशन मार्क लगा के। तो ये चैप्टर का ग्रामर पार्ट यहाँ पे ख़त्म होता है। कैसा लगा कमेंट करके बताइए, और भी कुछ आपको चाहिए होगा तो कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो बनाने का पूरा कोशिश करूँगा। ठीक है, बहुत बार मिस हो जाता है ग्रामर पार्ट चैप्टर्स का, तो आप मुझे कमेंट कीजिए तो मैं ज़रूर आपको हेल्प करूँगा सारे बच्चों को। और पेरेंट्स और टीचर से भी रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए, और जो भी कुछ रिक्वायरमेंट होगा आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं यथासंभव कोशिश करूँगा जितना हो सके मैं हेल्प करने की बच्चों का। तो अभी के लिए इतना ही इस वीडियो में। वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि आने वाला जो वीडियो है मॉम इन द ऑर्बिट, इसका क्वेश्चन आंसर मैं अपलोड करने वाला हूँ इस वीडियो के बाद। तो वीडियो को देखिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी इनेबल कर लीजिए, ताकि मॉम इन द ऑर्बिट को मैं जब अपलोड करूँगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जल्दी से, तब आप देख पाएंगे। तो अभी के लिए इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.